एक कविता सुनाती हूँ आपको, कविता कहिए, गाना कहिए, पुराना है, तब नहीं सुना होगा, पहले जब सुना तब इतना ध्यान नहीं दिया, पर जब आज के रिष्टे देखते हैं, तब ऐसा लगता है कि कितनी सही बात लिख दे गई है। देखें, इन सब का मतलब ये जो भी आपको सुना रहे हैं, इसका मतलब ये नहीं कि रिष्टे नातित तोड़ दे नहीं है, पर जैसा मैंने कहा, उमीद मत लगाई, बहुत सची बाते लिखी गई है, भगवान कहते न सच बताते हैं कि एक तरफ डेड एंड है, जाओगे तो सुखी रहोगे, और व्यक्ति गलत रास्ते पर चलता है, और फिर कहता है, मुझे दुख क्यों मिले, मुझे दुख क्यों मिले, तो बगवान कहेंगे, तो कब से दो बता रहा हूं कि गलत रास्ता है, तो इतने सही शब्द है कि उन शब्दों को समझ ले, तो व्यक्ति कभ के भी दुखी होगा यह नहीं कोई किसी का नहीं ये जूथे, कोई किसी का नहीं ये जूथे, ना ते हैं ना तो का क्या, कस्मेवादे प्यार वफासं बाते हैं भगवान बार-बार संतों को भेज कर, दुखो को भेज कर, संकटों को भेज कर, आपको समझाते रहते, सही रास्ता कौन सा है। किस रास्ते पर चलना है, पर हम आख बंद करके गलत रास्ते पर चले जा रहे हैं। कितनी सुन्दर बात लिखी है कि होगा मसीहा सामने तेरे फिर भी तुना बच पाएगा आप कि अपने वीतीरिवास देखिए बगवान तो उसमें भी सच बता रहे है तेरा अपना खून ही आखिर तुझको आग लगाएगा के तेरा अपना खून ही आखिर तुझको आग लगाएगा और आसमान में आसमान में उड़ने वाले मिट्टी में मिल जाएगा कसमे वादे प्यार वफा सब बाती है और जैसा मैंने का दुनिया कैसी है सुख में सब आपके साथ खड़े है दुख में आप एक दुख बताईए वो अपने चार और बताएंगे क्या किसी से मदद मागे तो दुख में सब छोड़के जाएंगे आपको और ऐसे ऐसे छोड़के जाएंगे कि आपको विश्वास नहीं होगा कि ये मेरा साथ छोड़ सकता है ये मुझे दोका दे सकता है कि सुख में साथ रहेंगे तेरे दुख में सब मूँ मोडेंगे कि सुख में साथ रहेंगे तेरे दुख में सब मूँ मोडेंगे कि दुनिया वाले तेरे होकर तेरा ही दिल तोड़े कि दुनिया वाले तेरे होकर तेरा ही दिल तोड़े और क्या उमीद रखते हैं आप ऐसे लोगों से यहां कितने हैं जो मानते हैं कि भगवान हर जगे है हर जगे से देख रहा है, कौन-कौन मानता है हाथ उठाब, फिर भी गलत काम करते हो, फिर भी पाप करते हो, यह जानते हुए, कि सबका हिसाब होगा, वो हर कौने से देख रहा है, तो हम कैसे हो गए हैं, देते हैं भगवान को दोखा, कि देते हैं भगवान को दोखा, इंसा को क्या छोड़ेंगे, कसमे वादे, प्यार वफासम बाते हैं, इसलिए जितना समय है, अच्छे काम कर लो,